थोड़ा आगे बढ़ते हैं अर्थ्राइटिस पर चलते हैं अर्थ्राइटिस दो तरह का रुमेटिड और ऑस्टियो दोनों तरह के अर्थ्राइटिस में एक मेडिसिन तो मैं पहले ही बता चुका हूँ चूना जिसको आप कभी भी इस्तेमाल करिए दूसरी मेडिसिन भी पहले बता दिया है लेकिन रिपीट करता हूँ मेथी का दाना बेस्ट मेडिसिन अर्थ्राइटिस के लिए दोनों ही अर्थ्राइटिस के लिए रुमेٹिड है तो, औस्टियो है तो लेने का तरीका बता चुका हूँ इक चोटा चमच मेंदी का दाना, एक इक लास गरब पानी में रात को ढलना, सबिरे उटके पानी सिपसे पीना, दाना चबा के खा हुआ, तो अर्थराइटिस के लिए, और एक एक्स्टरा मेडिसिन अब मैं बताने जारह हूं अर्थराइटिस के लिए, ऐसे अर्थराइटिक पेशेंट जो टोटली बैड रेडिन हो गई 40 साल से उनको तकलीफ है कोई बोलेगा 30 साल से तकलीफ है किसी को 20 साल से तकलीफ है और ऐसी कंडिशन हो सकती है कि वो दो कदम भी ना चल सकें हाथ भी नहीं हिला सकें इतना दर्द उनको होता है तो लेटे रहते हैं बैड पे करबट भी नहीं बजल सकते हैं उस कंडिशन के लिए जिनको बहुत पुरानी अर्थराइटिस है 20 साल, 25 साल, 15 साल उनके लिए एक स्पेशल मेडिसन है जो उसी के लिए काम आती है वो एक पेड से बंदी है एक पेड होता है उसको हम कहते हैं हार सिंगार पारिजाद, संस्कृत में उसको पारिजाद कहते हैं, हंभी में हारसिगा, उसमें सफेद रंग की फूल आते हैं और नारंगी रंगी डंडी, सफेद रंग का फूल चोटा होता है, नारंगी डंडी होती, फूल में बहुत तेज खुश्पू आती है, रात को ही फूल खिलते सुबह जब आप उठेंगे तो वो जमीन पे गिरे हुए मिलते हैं वो है परिजाद, वो है हारसिका है जी रात किरानी अलग है हारसिकार अलग है पारिजाद कुछ ऐसे हो सकते हैं दो-चार परसंट लेकिन जादा गिर जाते हैं और ध्यान ये रखिए कि रात को ये फूल खिलते हैं खुश्बू बहुत तेज होती है दूर तक आती है डंडी हमेशा उसकी नारंगी होती है इस्टेम पार्ट उसका औरेंज होता है और फूल जो है सफेद होता है ये पेड़ है अब चावल को डालते हैं और उसको पीस ना है पत्ते को पत्थर को पीस लीजे थोड़ा पानी डाल के पिस गया तो एक किलास पानी में वो मिला के पीसा हुआ चट्नी मिला के उसको बॉयल करना है पानी को और इतना बॉयल करना है कि पानी आधा हो जाए काड़ा बन गया अब ये जो काढ़ा बन गया है इसको ठंडा करके फिर पीना और ये सबेरे ही पीना है तो इसलिए रात को बना के रख दीजे सुबह उठकर इसको खाली पेट पीजे और पिला दीजे जिनको भी पुराना जोड़ों का दर्द है दस साल हो गया बीस साल हो गया पंद्रेट पचीस साल हो गया बहुत तकलीफ है चल नहीं सकते हैं बैट नहीं सकते हैं उठ नहीं सकते हैं ये उन सब के लिए अमृत की तरह से काम करता है इना चर लगाता तर दे दो फिर ब्रेक कर देना फिर और तीन महीने दे देना मैंने इ आपको, बहुत अच्छा है, तो अवाब ये दूसरों को बताईए, अच्छा इसको आप अर्थराइटिस में यूज करिए, जॉइंट्स में यूज करिए, इसका और एक यूज है, जो थोड़ी देर पहले बात आ रही है, अगर आपको डेंगियू हो गया, अब डेंगियू करें इसे तरिके नहीं है, बस इतना है कि देंगियू के केस में फंद्रे से 20 दिनी लेना पोड़ेगा, अर्थराइटिस में तो महीने तक लेना पोल सकता, उन्हीं नौर्मल पीसाग देंगियू कोई प्रवलम नहीं, नहीं, प्रिप नहीं, लाँ, अगर हाथ में दर्द होता कट-कट अवाद आती है यह तो चूने से ठीक हो जाए तो इसको फिर रिपीट कर देता हूं हार सिकार का पेड़ है उसको पहचानना है कि सफेद फूल छोटे नारंगी रंडी फूल की खुश्बू बहुत है रात को फूल खिलते हैं सवेरे जबीन पे गिरे हुए मिलते हैं इसके पत्ते को भी पहचानना बहुत आसान है इसके पत्ते को आप छूएंगे तो काटे जैसे चुटे नहीं मिलेगा कोई नहीं रख यह तो जहां पेड़ लगा है महीं मिलेगा तो आप इसको घर में लगा लो यह जो नरसरी वाले लोग हैं उसके पौदा लिया और दो चार पांच रूपाई का पौदा मिलता है बिना पानी के होने वाला पौदा है बहुत तेजी से बढ़त पानी को इतना गरम करना है कि आधा हो जाएगा फिर उस पानी को ठेड़ा करके पीना है यह है पुरा प्रसर वटो म्यवाना हार दिन नया बनाने हर दिन नया कर देना सबेर ऊटके पी लेना दुबारा गरम नहीं 100% result है इसके, एक भी आज तक पेशेंट मुझे ये नहीं बोला कि मुझे इसका फाइदा नहीं है, ये अडिशनल है और एक्सक्लूजिव है, इसको लेने के बाद कुछ लेने की जरूरत नहीं पड़ती, ना चूना, ना मेंधी का नावा, लेग्यू पेशेंट भी इसको ले दर्द आ जाते हैं, किसी भी तरह का मुखार जिसमें जोडों का दर्द आ जाए और जल्दी ठीक ना हो, उन सब में आप इसको यूज करें, नहीं, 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 जी, ये इतनी स्ट्रॉंग दवा है कि ये अकेली ही ली जाती है, दूसा सार, इसके अफ्राइक्स क में हैं, वो तो आपको मालूम ही है, मैं तो वो बता रहा हूँ, जो किताब में नहीं है, आपके पास, नहीं, बिल्कुल नहीं, एक बार में आप समझ लीजे, ये एक्स्क्लूजिव मेडिसिन है, तो अकेली ही ली जाए, इसके साथ कुछ भी लेंगे तो तकलीफ हो जाए और एक बीमारी में इसका इस्तिमाल कर सकते हैं, आरे फेक्टर जिनका भी प्रॉब्लॉमेटिक है और डॉक्टर कहता हैं, कई बार काटिलेश पूरी तरह से खतम हो जाते हैं, और डॉक्टर कहता हैं, आप कोई चानस नहीं है, नी जॉइंट्स आपको रिप्लेस करने ही पढ़ेंगे हिप जॉइंट्स आपको रिप्लेस करने ही पढ़ेंगे तो जिनके नी जॉइंट्स रिप्लेस करने की नौत आ गई हो необest इस निकाल के नया लगाने पड़ आरे हों या हिप जॉइंट्स निकाल के नया लगाना पड़ गई हुं सब कर education student हाव सिंद्वा कभी था काङए घड़ाइए और लिजॉइंट सब्सक्रार को एलो uniform और जिए चौने विएस अदे को सप्षपार्णता है नी जॉइंट्स का रिप्लेस्मेंट हुआ, अमेरिका के बहुत बड़े डॉक्टर ने किया, आज उनकी तकलीफ पहले से जागा है, पहले तो थोड़ा बहुत चल लेते थे, अब तो चलना बिल्कुल बंदो गया है, कुरसी पे ले जाना पड़ता है, अब आप सोचो, जब रिप्लेस करलो, ये मत करिये आप, बगवान ने जो दे दिया है, उस पे भरोसा रखिए, उसको रिपेर कर लीजे, पैसे का घमंड कभी मत करिए, कि मेरे पास पैसा है तो मैं क्यों नहीं कर सकता, पैसे से दुनिया में सब नहीं होता, जो हो जाता, तब तो ये दुनिया ह बीकरी के साथ कोई लेना देना नहीं है कोई रिष्टा नहीं हो सकता हैं किसी के पास बिल्कुल डिग्री ना हो, आपके गाउं का साधारण वैद दे हो, वो कैंसर मिटा दे आपका, और हो सकता है बड़ा डिग्री वाला आपकी जान निकाने, इसलिए नॉलेज को सम्मान करिए, डिग्रियों के पीछे मत भागिए, इतना पागलपन हमें आ गया है, कि थोड़ भी बहुत लिखता है, यह चटकर छोड़िए, क्योंकि सिंपल मेडिसिन्स हमारे आसपास में जो उपलब्द हैं, वो इतनी इफेक्टिव हैं, जो कोई दूसरी कॉम्प्लिकेटिव मेडिसिन नहीं काना,